हरि ओम नमस्कार। प्रिय दर्शकों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जब चंद्रमा से राहु विभिन्न भावों में बैठे होते हैं तब क्या फल देते हैं, कैसा प्रभाव देते हैं। चंद्रमा जो कि मन के कारक हैं और राहु अचानक से होने वाली घटनाओं में अहम रोल निभाता है। प्रिय दर्शकों, किसी व्यक्ति के जीवन में होने वाले अकस्मात लाभ और अकस्मात हानि में राहु का मेन रोल होता है। प्रिय दर्शकों, राहु एक छाया ग्रह है और पाप ग्रह है, परंतु हम इसकी इम्पोर्टेंस को इग्नोर नहीं कर सकते। किसी व्यक्ति के जीवन में इसके रोल को हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं। तो आइए बिना देरी किए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं, चर्चा करते हैं। जब चंद्रमा से राहु अलग-अलग भावों में होते हैं तो क्या फल देते हैं। प्रिय दर्शकों, इसके लिए आप अपनी लग्न कुंडली खोल लीजिए और लग्न कुंडली के जिस भाव में चंद्रमा बैठे हैं उससे आगे गिनिए कि राहु चंद्रमा से कितने घर आगे बैठे हैं, या फिर आप इसे चंद्र कुंडली से भी देख सकते हैं। अपनी चंद्र कुंडली से आपको देखते जाना है कि चंद्रमा से राहु कितने घर आगे बैठे हैं, कौन से भाव में बैठे हैं। तो आइए बिना देरी किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे चंद्रमा और राहु अगर किसी की कुंडली में इकट्ठे हों, यानी कि आपकी लग्न कुंडली में किसी भी भाव में चंद्रमा और राहु की युति हो रही हो, या फिर चंद्र कुंडली में प्रथम भाव में चंद्रमा और राहु इकट्ठे हों तो उसका क्या फल होता है। प्रिय दर्शकों, लग्न कुंडली के किसी भी भाव में जब चंद्रमा और राहु की युति होती है तो इसे इतना शुभ नहीं माना जाता। इसे ग्रहण योग के नाम से भी जाना जाता है। चंद्रमा और राहु की युति को ग्रहण योग के नाम से भी जाना जाता है। ऐसे में जातक का मन अशांत रहता है, मानसिक परेशानियां ऐसे जातक को काफ़ी ज़्यादा रहती हैं, स्ट्रेस लेवल जातक का हाई रहता है, उसे अपने जीवन में स्ट्रेस बना रहता है। डिसीजन मेकिंग पावर ऐसे जातकों की थोड़ी कम होती है, यानी कि इन्हें कोई भी निर्णय लेने में, चाहे वो फाइनेंस से रिलेटेड हो, इमोशनल लेवल पर अगर कोई डिसीजन ऐसे लोगों ने लेना हो तो उन्हें परेशानी होती है। चंद्रमा और राहु की युति होने पर जातक का मन अस्थिर, अशांत होता है। ऐसे लोग ओवर थिंकिंग ज़्यादा करनी शुरू कर देते हैं। एक समय ऐसा आता है जब ऐसे लोग ज़्यादा सोचना शुरू कर देते हैं, जिसके फलस्वरूप उनका स्ट्रेस लेवल बढ़ता जाता है। बहुत बार देखा जाता है कि जिन जातकों की कुंडली में चंद्रमा और राहु की युति होती है, ऐसे जातकों के माता के स्वास्थ्य में कमी रहती है, ऐसे जातकों की माता की हेल्थ थोड़ी सी वीक रहती है। यदि आपकी लग्न कुंडली में चंद्रमा कारक है और डिग्री वाइज मजबूत हैं, दर्शकों, चंद्रमा अगर लग्न कुंडली के किसी अच्छे भाव में हो, बली हो, मजबूत हो और कारक हो, तो देखा जाता है कि चंद्रमा और राहु के युति के जो अशुभ फल है उनमें कमी हो जाती है और जातक परेशानियों के बावजूद भी खुद को संभाल लेता है। आइए अब बात करते हैं, अगर चंद्र कुंडली या फिर लग्न कुंडली दोनों में से ही चंद्रमा से आगे गिनने पर राहु दूसरे भाव में आ रहे हों, यानी कि चंद्रमा से दूसरे भाव में राहु बैठे हों, तो उसका क्या फल होता है। प्रिय दर्शकों, जब चंद्रमा से राहु दूसरे भाव में होते हैं तब देखा जाता है कि ऐसे जातक को अपने परिवार का पूर्णतः सपोर्ट कई बार नहीं मिल पाता है, या फिर ऐसे जातक अपने परिवार से दूर रहकर कार्य करते हैं, ऐसे जातक अपने कुटुंब से दूर हो जाते हैं। कई बार ऐसे जातकों के परिवार में भी स्ट्रगल देखा जाता है। ए, हो सकता है कि ऐसे जातकों के परिवार में और भी लोग हों जो सफलता के लिए काफ़ी ट्राई कर रहे हों, परंतु उन्हें सफलता मिलने में परेशानी हो रही हो। प्रिय दर्शकों, जब चंद्रमा से राहु दूसरे भाव में होते हैं तो जातक को चतुर बनाते हैं, चालाक बना देते हैं। ऐसा जातक दूसरों को मैनिपुलेट करना भी जानता है। समय आने पर ऐसा जातक दूसरे इंसान को मैनिपुलेट कर सकता है। ऐसे जातकों को अनैतिक कार्य करने से बचना चाहिए। अपनी लाइफ में कोई भी ऐसा कार्य ना करे जिसकी वजह से आपको दुष्परिणाम देखने को मिले। वाणी का उपयोग सही ढंग से कीजिए। ऐसे जातक क्रोध आने पर वाणी का दुरुपयोग भी कर देते हैं, जिसकी वजह से वाद विवाद में फंसने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बन जाते हैं। चंद्रमा से राहु दूसरे भाव में होने पर धन की दृष्टिकोण से देखा जाए तो मिला जुला फल आपको प्राप्त हो सकता है। यदि राहु आपकी कुंडली में कारक हैं और अच्छी पोजीशन है उनकी, तो ऐसा देखा जाता है कि जातक को अपने जीवन में अकस्मात धन लाभ भी राहु करवा सकते हैं।
ऐसे जातकों को अकस्मात धन लाभ हो सकता है। बस आपको ख्याल क्या रखना है, आपको कोई भी अनैतिक कार्य करने से बचना चाहिए, अपनी वाणी का दुरुपयोग करने से आपको बचना चाहिए। चंद्रमा से राहु दूसरे भाव में होने पर जातक को अपने खान पान का ध्यान भी रखना चाहिए। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपको अपना खान पान ठीक रखना चाहिए। आइए अब बात करते हैं, अगर लग्न कुंडली में या फिर चंद्र कुंडली में चंद्रमा से राहु तीसरे भाव में हो तो क्या फल होता है। प्रिय दर्शकों, जब चंद्रमा से राहु तीसरे भाव में हो तो ऐसा जातक यात्रा अपने जीवन काल में अधिक करता है। ऐसे जातक के छोटे भाई बहनों के साथ थोड़े संबंध खराब हो सकते हैं, या फिर ये हो सकता है कि जातक के छोटे भाई बहनों को अपने जीवन में काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ रहा हो। बहुत बार देखा जाता है कि जब चंद्रमा से राहु तीसरे भाव में होते हैं तो जातक के अंदर एक प्रवृत्ति होती है कि शॉर्टकट से वो धन कमाना चाहता है। ऐसा जातक चाहता है कि उसे थोड़े से समय में ही सफलता की प्राप्ति हो जाए। प्रिय दर्शकों, चंद्रमा से तीसरे भाव का राहु जातक को दूसरों की हेल्प करने वाला बनाता है। ऐसा जातक दूसरे लोगों की तो हेल्प करता है, परंतु रिटर्न में उसे कुछ प्राप्त नहीं होता। जब उसे मदद की ज़रूरत होती है, जब उसे किसी की हेल्प की ज़रूरत होती है, तो दूसरे लोग ऐसे जातकों की हेल्प करने से मना कर देते हैं या फिर सहयोग नहीं करते हैं। प्रिय दर्शकों, चंद्रमा से तीसरे भाव का राहु जातक को पराक्रमी बनाता है। ऐसे जातक को आलस्य छोड़कर पराक्रम करना चाहिए, मेहनत करनी चाहिए, क्योंकि मेहनत करने से राहु इस भाव में होने पर सफलता प्रदान करता है। हो सकता है कि पहली बार में सफलता जातक को ना मिले, परंतु निरंतर प्रयास करने से राहु जातक को सफल जीवन प्रदान करता है, सफलता प्रदान करता है। प्रिय दर्शकों, जब लग्न कुंडली में चंद्रमा से राहु चतुर्थ भाव में हो, या फिर आपको चंद्र कुंडली देख लेनी है, अगर चंद्र कुंडली में भी आपको राहु चतुर्थ भाव में दिख रहे हैं तो उसका क्या फल होता है। प्रिय दर्शकों, चंद्रमा से राहु जब चतुर्थ भाव में होते हैं तो ऐसे में जातक को मानसिक परेशानी देते हैं। जातक को एंजाइटी रहती है, उसका मन परेशान रहता है। चंद्रमा से राहु चतुर्थ भाव में होने पर जातक के पिता को भी कष्ट रहता है, उन्हें भी अपने आर्थिक जीवन में कई बार परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। चंद्रमा से चतुर्थ का राहु जातक को स्वार्थी मित्रों से जुड़वाता है। कई बार देखा जाता है कि ऐसे जातकों के जो मित्र होते हैं या जिन्हें वो अपना मानते हैं, ऐसे लोग उनको समय आने पर धोखा दे देते हैं या फिर उनका साथ छोड़ देते हैं।
ये दर्शकों, यदि लग्न कुंडली में राहु कारक हो और अच्छे भाव में बैठे हों, मजबूत हो, अच्छी राशि में हो, तब देखा जाता है कि ऐसे में जातक को अचानक से मटीरियलिस्टिक गेन राहु लाइफ में करवा देते हैं, यानी कि भूमि, भवन, वाहन आदि से जुड़ा हुआ कोई फायदा आपको अचानक से अपनी लाइफ में हो सकता है। और अगर राहु कारक ना हो, अच्छी स्थिति में ना हो, अच्छे भाव में ना हो, तो चंद्रमा से चतुर्थ का राहु कई बार अचानक से हानि भी जातक को करवा देता है। चंद्रमा से चतुर्थ भाव का राहु जातक की माता के स्वास्थ्य में भी कई बार कमी करता है। प्रिय दर्शकों, चंद्रमा से चतुर्थ भाव का राहु यदि अच्छा हो तो जातक को अचानक से भौतिक सुखों में वृद्धि हो सकती है। ऐसे जातक सोचा ना हो गाड़ी खरीद ले, कोई अच्छा वाहन इनको मिल जाए या फिर भूमि आदि से रिलेटेड कोई लाभ ऐसे जातकों को अपने जीवन काल में राहु करवा सकता है। भौतिक सुखों के लिए अच्छा है, परंतु मानसिक परेशानी फिर भी जातक को अपने जीवन काल में बनी रहती है। आइए बात करते हैं अगली स्थिति। प्रिय दर्शकों, जब लग्न कुंडली में चंद्रमा से राहु पंचम भाव में हो या फिर आपकी चंद्र कुंडली में राहु पंचम भाव में हो, तो ऐसा जातक बुद्धिमान और चतुर माना जाता है। माना जाता है कि ऐसा जातक अपने हित को आगे रखता है। अगर कुछ अच्छा होने वाला है तो वो चाहता है कि पहले मेरा अच्छा हो, बाद में वो दूसरों का अच्छा करना जानता है। क्योंकि ऐसा जातक चतुर बुद्धि वाला होता है तो अपने बुद्धि का उपयोग करके, अपने चातुर्य का उपयोग करके ऐसा जातक अपने हर काम बनवाना जानता है। ऐसे जातकों को कई बार देखा जाता है कि शिक्षा संबंधी कुछ परेशानियों का सामना अपने जीवन काल में करना पड़ सकता है। शिक्षा संबंधी कोई रुकावटें भी ऐसे जातकों के जीवन काल में आ सकती हैं। चंद्रमा से राहु जब पंचम भाव में होते हैं तो जातक को प्रेम जीवन में भी कई बार संघर्ष करना पड़ता है। प्रेम जीवन में, प्रेम संबंधों में कई बार ऐसे जातक को धोखा मिलने के चांसेस बने रहते हैं। चंद्रमा से पंचम भाव का राहु जातक को मित्रों की संख्या तो ठीक ठाक दे देता है, परंतु उनमें से जो सच्चे मित्र हैं वो कम होते हैं। जातक का साथ देने वाले मित्र कम होते हैं। प्रिय दर्शकों, चंद्रमा से पंचम भाव का राहु जातक को धन अर्जित करवाने के लिए बेहद अच्छा होता है। ऐसा राहु जातक को टेक्नोलॉजी में रुचि देता है। ऐसे जातकों को टेक्नोलॉजी फील्ड में काफ़ी रुचि होती है। फाइनेंस के लिए, फाइनेंस फील्ड से जुड़कर भी अगर ऐसे जातक कोई कार्य करते हैं तो उनमें जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं।
आइए अगली स्थिति की बात करते हैं। प्रिय दर्शकों, अगर आपकी लग्न कुंडली में चंद्रमा से आगे गिनने पर राहु छठे भाव में आ रहे हैं या फिर आपकी चंद्र कुंडली में राहु छठे भाव में है, तो ऐसे होने पर जातक को शत्रुहंता कहा गया है। ऐसा जातक अपने शत्रुओं को पराजित करने वाला होता है। अगर उसके शत्रु काफ़ी प्रयास करें उस पर हावी होने का, फिर भी वो इसमें सफल नहीं हो पाते हैं। अंत में सफलता, अंत में जीत, अंत में विजय उस जातक की ही होती है। प्रिय दर्शकों, ऐसे राहु जातक को कर्ज मुक्ति दिलाने वाले होते हैं। अगर जातक पर किसी प्रकार से कोई कर्ज हो तो राहु की ये स्थिति जातक को इतना सक्षम बना देती है कि वो जातक ससम्मान कर्ज अपना चुका पाता है, अपने लोन्स को रीपे कर पाता है। ऐसा राहु जातक को अपने जीवन काल में प्रयास करने पर, पुरुषार्थ करने पर, मेहनत करने पर सफलता प्रदान करता है। कोर्ट कचहरी आदि से रिलेटेड कार्यों में भी ऐसा जातक को सफलता अपने जीवन काल में मिलती है और जातक के स्वास्थ्य में भी ऐसा राहु वृद्धि करता है। प्रिय दर्शकों, परंतु आपकी लग्न कुंडली में यदि राहु अच्छे भाव में ना हो, नीच राशि में हो, कारक ना हो, तो जो फल मैंने आपको बताए हैं उनकी शुभता में कमी आ जाएगी और जातक के संघर्ष बढ़ जाएंगे, जातक के स्ट्रगल में वृद्धि होनी शुरू हो जाएगी। आइए अब बात करते हैं अगली स्थिति की। अगर चंद्रमा से राहु सप्तम भाव में हो, यानी कि आपकी लग्न कुंडली में चंद्रमा से आगे गिनने पर राहु सातवें भाव में आ रहे हों या फिर आपकी चंद्र कुंडली में राहु सप्तम भाव में हो, तो ऐसा माना जाता है कि जातक परोपकारी होता है, परोपकार करने वाला होता है। उसके पास खुद कुछ हो या ना हो, वो दूसरों की मदद करने में बिलीव करता है और प्रयास करता है कि कैसे मैं दूसरों की मदद कर सकूं। तो ऐसा जातक परोपकारी होता है, अपने जीवन काल में प्रसिद्धि प्राप्त करता है। प्रिय दर्शकों, चंद्रमा से राहु सप्तम भाव में होने पर बहुत बार देखा जाता है कि जातकों को पार्टनरशिप में बिजनेस करने में प्रॉब्लम आती है। ऐसे जातक जब साझेदारी में व्यापार करते हैं तो परेशानियों का सामना उन्हें करना पड़ता है। वैवाहिक जीवन में भी कई बार देखा जाता है कि ऐसे जातकों के जो जीवन साथी होते हैं वो मुंहफट होते हैं, स्पष्ट बोलने वाले होते हैं, जिनकी वजह से उनके वैवाहिक जीवन में कोई ना कोई अनबन परेशानी बनी रहती है। चंद्रमा से जब राहु सप्तम भाव में होते हैं तब एक चीज़ और देखने को मिलती है कि जातक का जो मन है वो कंफ्यूज्ड रहता है। जातक अधिक सोचने वाला हो जाता है। कई बार शक की प्रवृत्ति भी ऐसे जातक की हो जाती है। एक विषय को बार बार सोचते रहना, सोचते रहना ऐसा जातक के मन में आने लग जाता है।
ऐसे जातक जितना फोकस्ड रहकर मेहनत करेंगे उतना ही अपने जीवन काल में लाभ प्राप्त करेंगे, सफलता प्राप्त करेंगे। आइए अगली स्थिति की बात करते हैं। अगर चंद्रमा से राहु अष्टम भाव में हो, यानी कि आपकी लग्न कुंडली में चंद्रमा से आगे गिनने पर राहु आठवें भाव में आ रहे हैं या फिर आपकी चंद्र कुंडली में राहु अष्टम भाव में है, तो उसका क्या फल होता है। चंद्रमा से अष्टम भाव में राहु होने पर देखा जाता है कि ऐसे जातकों का जो नेचर होता है थोड़ा सा रहस्यमयी होता है, यानी कि आप इन्हें अच्छी तरह से समझ नहीं सकते हैं, आप पूर्णतः इनके नेचर का पार नहीं पा सकते हैं। हो सकता है ये आपके साथ ही हों, आप इनसे रोज़ बात करते हो, परंतु इनके नेचर में, इनकी पर्सनैलिटी में एक मिस्ट्री रहती है। ऐसे जातकों के मन में एक चाह रहती है कि थोड़े से समय में ही उनको कैसे सफलता प्राप्त हो जाए, कोई शॉर्टकट उन्हें ऐसा मिल जाए जिससे वो रातों रात लाभ प्राप्त कर ले। प्रिय दर्शकों, अष्टम भाव में जब चंद्रमा से राहु अष्टम भाव में हो और राहु अच्छी स्थिति में हो तो देखा जाता है कि ऐसे जातकों को अचानक से धन लाभ भी अपने जीवन काल में हो जाता है। चंद्रमा से अष्टम में राहु जब लग्न कुंडली के अच्छे भाव में हो, अच्छी स्थिति में हो, लग्न कुंडली के लिए कारक हो, तो जातक को रिसर्च फील्ड से जुड़कर काफी लाभ अपने जीवन काल में होता है। ऐसे जातकों को तंत्र मंत्र, गुप्त विद्याओं, ज्योतिष आदि में भी रुचि होती है। और वहीं अगर चंद्रमा से अष्टम भाव के राहु कारक ना हो, अच्छी स्थिति में ना हो, तो जातक को कई बार अपने जीवन में अकस्मात दुर्घटनाओं का सामना भी करना पड़ता है। ऐसे जातक को वाहन आदि ध्यान से चलाना चाहिए। आइए अब बात करते हैं अगली स्थिति की। अगर चंद्रमा से राहु नवम भाव में हो, यानी कि अपनी लग्न कुंडली से आपको देखना है चंद्रमा से आगे गिनने पर राहु नवम भाव में आ रहे हैं, या फिर अपनी चंद्र कुंडली में आपको देख लेना है कि राहु नवम भाव में है तो उसका क्या फल होता है। प्रिय दर्शकों, राहु की ऐसी स्थिति होने पर जातक टैलेंटेड होता है, जातक अपने जीवन काल में ग्रोथ करता है। ये राहु अगर आपकी लग्न कुंडली में कारक हो, अच्छी स्थिति में हो, नीच राशि में ना हो, तो देखा जाता है ऐसे राहु का भरपूर साथ जातक को अपने जीवन काल में मिलता है। अब वो साथ कैसे मिलता है? ऐसे जातक का भाग्य उसका साथ देता है। जातक जितनी मेहनत करता है भाग्य उसका उससे दुगना उसका साथ देना शुरू हो जाता है। परंतु यही राहु अगर आपकी लग्न कुंडली में कारक नहीं है, किसी प्रकार से अच्छी स्थिति में नहीं है, तो जातक को बेहद परेशानी होती है भाग्य को लेकर। ऐसे जातक का भाग्य उदय नहीं हो पाता है। ऐसे में जातक द्वारा की गई मेहनत व्यर्थ जाती है। वो बेहद मेहनत करता है, बेहद परिश्रम करता है कि किसी प्रकार से उसे भाग्य का साथ मिल जाए, परंतु उसकी किस्मत उसका साथ नहीं देती। उसके द्वारा की गई मेहनत सही दिशा नहीं ले पाती है, सही दिशा में उसकी मेहनत नहीं हो पाती है, जिस वजह से उसे बार-बार असफलता अपने जीवन काल में देखने को मिलती है।
चंद्रमा से राहु नवम भाव में होने पर देखा जाता है कि जातक प्रतिभाशाली तो होता है, परंतु उसके पिता के लिए राहु की स्थिति अच्छी नहीं होती, पिता के स्वास्थ्य में कमी करने वाली होती है, परंतु ऐसे जातक के पिता अपने कार्य क्षेत्र में भी काफी प्रभावशाली माने जाते हैं। आइए बात करते हैं, अगर चंद्रमा से राहु दशम भाव में हो तो उसका क्या फल होता है। आपकी लग्न कुंडली में चंद्रमा से आगे गिनने पर राहु दशम भाव में आ रहे हैं या फिर चंद्र कुंडली से राहु दशम भाव में है तो उसका ये फल होता है कि जातक अपने कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त करने वाला होता है। ऐसे जातकों को अपने कार्य क्षेत्र में ग्रोथ मिलती है। ऐसे जातक को चाहे वो बिजनेस करता हो या फिर जॉब करता हो, अपने वर्क फील्ड में ऐसे जातक को सफलता प्राप्त होती है, तरक्की प्राप्त होती है। समाज में ऐसे जातक का यशमान होता है, मान सम्मान की प्राप्ति ऐसे जातक को होती है। राजनीति से भी जुड़कर देखा जाए तो राहु की ये स्थिति अच्छी कहलाती है। चंद्रमा से जब राहु दशम भाव में हो या फिर लग्न कुंडली में ही राहु दशम भाव में हो तो माना जाता है कि पॉलिटिक्स को लेकर भी ये राहु की स्थिति अच्छी होती है। प्रिय दर्शकों, मैं पहले ही बता चुकी हूँ, इसके लिए आपको क्या देखना है। आपको देखना है कि लग्न कुंडली में राहु आपके लिए कारक हो, अच्छी स्थिति में हो, लग्न कुंडली के अच्छे भाव में बैठे हो, उनके पास बलाबल हो, तो ऐसे राहु आपको दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की देंगे। ऐसे राहु आपको करियर में ग्रोथ देंगे। आप वैसे भी टैलेंटेड हैं, प्रभावशाली हैं, समाज में आपका प्रभाव बनेगा। परंतु यही अगर राहु आपके लिए कारक ना हो, अच्छी स्थिति में ना हो, तो ऐसे राहु की शुभता में कमी आ जाएगी और आपको जीवन काल में बार-बार काम बदलना पड़ सकता है। जीवन में सही दिशा ना मिल पाने की तंगी आपको बनी रह सकती है। आइए बात करते हैं अगली स्थिति की। अगर चंद्रमा से राहु एकादश भाव में हो, यानी कि अपनी लग्न कुंडली से देख लीजिए, चंद्रमा से आगे गिनने पर राहु एकादश भाव में आ रहे हो या फिर चंद्र कुंडली में राहु आपके एकादश भाव में हो, तो उसका क्या फल होता है। प्रिय दर्शकों, आपको देख लेना है कि अगर आपकी लग्न कुंडली में राहु की अच्छी स्थिति है, राहु आपके लिए कारक है, तो ऐसे राहु आपके लिए मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम बना सकते हैं। जी हाँ, आपके आय के साधन जो हैं वो एक से अधिक हो सकते हैं। आपको अलग-अलग सोर्सेज से लाभ प्राप्त हो सकता है। धन लाभ के लिए राहु की ये स्थिति अच्छी मानी जाती है। ऐसे जातक को अपने जीवन काल में धन लाभ अच्छा होता है। कई बार ऐसे जातक देखा जा सकता है कि बिना मेहनत किए हुए इनकम भी ऐसे जातकों को प्राप्त हो सकती है। जहाँ पर आपने काम किया है, मेहनत किया है, वहाँ से आपको आय आ रही है, इनकम आ रही है, वो तो समझ में आता है, परंतु ऐसे जातकों को कई बार बिना मेहनत किए हुए भी इनकम आनी शुरू हो जाती है और ऐसे जातक उसे एक्सेप्ट भी कर लेते हैं। ऐसे जातकों का मोटिव होता है धनवान बनना। प्रिय दर्शकों, अगर राहु आपकी लग्न कुंडली के अनुसार कारक नहीं है, अच्छे भाव में नहीं है या नीच राशि में है तो ऐसे में ये राहु जातक को धन लाभ करवाने में बेहद परेशानियां लेकर आते हैं। ऐसा जातक मेहनत अपने जीवन में करता है, परंतु उतना लाभ उसे अपने जीवन काल में प्राप्त नहीं होता और संघर्ष ऐसे जातक का बढ़ जाता है। आइए अब बात करते हैं, अगर चंद्रमा से राहु द्वादश भाव में हो, चंद्रमा से राहु बारहवें भाव में आ रहे हों, आपको अपनी लग्न कुंडली में देख लेना है, चंद्रमा से आगे गिनने पर राहु बारहवें भाव में आ रहे हों या फिर आपकी चंद्र कुंडली में राहु द्वादश भाव में हो तो उसका क्या फल होता है। प्रिय दर्शकों, चंद्रमा से राहु बारहवें भाव में हो या फिर लग्न कुंडली में राहु बारहवें भाव में हो, उसको इतना अच्छा नहीं माना जाता है। ऐसे जातकों को अनैतिक कार्य करने से बचना चाहिए, अन्यथा आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। राहु की ऐसी स्थिति होने पर जातक का कोर्ट कचहरी संबंधी कार्यों में भी खर्च हो सकता है। ऐसे जातकों को अचानक से अपने जीवन काल में किसी घटना का सामना करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य को लेकर भी राहु की ये पोजीशन इतनी अच्छी नहीं मानी जाती। स्वास्थ्य को लेकर भी ऐसे जातकों का धन खर्च होता रहता है। वाद विवाद में फंसने से ऐसे जातकों को बचना चाहिए। कोई ऐसा कार्य ना कीजिए जिससे आपको बाद में पछताना पड़े। तो अनैतिक कार्य, जैसे कि मैंने पहले ही बताया, आपको अनैतिक कार्य करने से बचना चाहिए। प्रिय दर्शकों, जब चंद्रमा से राहु द्वादश भाव में होते हैं तब बहुत बार देखा जाता है कि ऐसे जातकों को अपने जन्म स्थान से दूर जाकर सफलता प्राप्त होती है। ऐसे जातकों का जो भाग्य उदय है वो अपने जन्म स्थान से दूर जाकर होता है। दर्शकों, अगर राहु आपकी लग्न कुंडली के लिए कारक हो और अच्छी स्थिति में हो तब देखा जाता है कि ऐसे राहु की अशुभता में कमी आ जाती है। जो फल मैंने आपको पहले बताया है उनकी अशुभता जो है वो कम हो जाएगी। तो ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने चंद्रमा से राहु के विभिन्न भावों में होने का फल बताया है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद। हरि ही ओम।